आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि घंटी को english में क्या कहते हैं। घंटी मंदिरों में भी होती है, हमारे घर में भी होती है, तो इस घंटी को english में हम क्या कहेंगे? Bell, B E double L, bell. Ghanti को english में क्या कहेंगे? बेल। घंटी मंदिरों और अन्य सार्वजनिक स्थलों में आध्यात्मिक साक्षात्कार का संकेत हो सकती है। Bell in temples and other public places can be a sign of spiritual awakening. Daily नए नए Hindi वर्ड की english जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching the video. Please subscribe to our channel.